नमस्कार, मैं हूं राकेश कुमार और आप देख रहे हैं top 5 news. दूसरी बार नागालैंड में बिना विपक्ष की सरकार, सभी दलों का एनडीपीपी बीजेपी गठबंधन को समर्थन। नागालैंड में सरकार के गठन के साथ ही राज्य विपक्ष विहीन हो गया है। यहाँ के सभी राजनीतिक दलों ने एनडीपीपी बीजेपी गठबंधन को बिना शर्त समर्थन दिया है। हालांकि यह पहली बार नहीं है जब विधानसभा में विपक्ष नहीं होगा। इससे पहले साल 2018 के विधानसभा चुनाव में भी नागालैंड के सारे 60 विधायक सरकार में शामिल थे। कांग्रेस का उपराष्ट्रपति पर पलटवार, कहा राज्यसभा के राष्ट्रपति अंपायर होने चाहिए, चीयर लीडर नहीं। कांग्रेस ने राहुल गांधी की आलोचना को लेकर उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ पर कड़ी टिप्पणी की है। कांग्रेस के महासचिव जयराम रमेश ने कहा कि राज्यसभा के सभापति को अंपायर की भूमिका में होना चाहिए, वह किसी सत्तारूढ़ व्यवस्था का चीयर लीडर नहीं हो सकते। कांग्रेस ने यह प्रतिक्रिया जब दी जब जगदीप धनखड़ ने राहुल गांधी के संसद में विपक्ष का माइक बंद किए जाने के बयान की कड़ी आलोचना की। Xi Jinping फिर बने चीन के राष्ट्रपति, सर्वसम्मति को तीसरी बार मिला कार्यकाल। Xi Jinping आज एक बार फिर लगातार तीसरी बार चीन के राष्ट्रपति बन गए हैं। शी ने राष्ट्रपति के रूप में 5 साल का एक अभूतपूर्व तीसरा कार्यकाल हासिल किया है। हालांकि ये एक औपचारिक घोषणा मात्र थी क्योंकि शी के खिलाफ कोई उम्मीदवार ही नहीं था, क्योंकि देश में माओत्से तुंग के बाद देश के सबसे शक्तिशाली नेता के रूप में अपनी पकड़ मजबूत कर ली। पीएम मोदी आज एनडीपीआर के तीसरे सत्र का करेंगे उद्घाटन, पुरस्कार विजेताओं को भी करेंगे सम्मानित। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शुक्रवार को आपदा जोखिम न्यूनीकरण राष्ट्रीय मंच के तीसरे सत्र का उद्घाटन करेंगे। पीएमओ ने गुरुवार को एक बयान में यह जानकारी दी। दिल्ली के विज्ञान भवन में आयोजित एनडीपीआर के 2 दिवसीय तीसरे सत्र का विषय जलवायु परिवर्तन के मद्देनजर स्थानीय लचीलेपन का निर्माण है। इमरान खान की मुसीबतें बढ़ी, एक और गैर जमानती वारंट जारी, पूरे पाकिस्तान में 80 मुकदमे दर्ज। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्टी के चेयरमैन और पाक के पूर्व पीएम इमरान खान की मुश्किलें बढ़ती जा रही है। क्वेटा में एक स्थानीय कोर्ट ने गुरुवार को इमरान के विरुद्ध एक मामले में गैर जमानती वारंट जारी किया है। न्यायिक दंडाधिकारी ने अधिकारियों को पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान को कोर्ट में पेश करने का आदेश दिया। पूर्व प्रधानमंत्री के विरुद्ध तोशखाना मामले में इससे पहले एक कोर्ट ने गैर जमानती वारंट जारी किया था। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए Punjab Kesari. धन्यवाद।